तो चलो भाई साहब, आज हम बात करने वाले अपने सलमान भाई की अपकमिंग बिगेस्ट ब्लॉकबस्टर मूवी बनने जा रही यानी बब्बर शेर। तो जब से पूरे सोशल मीडिया के अंदर ये न्यूज फैला है कि कबीर खान ने अपना नेक्स्ट मूवी का अनाउंसमेंट कर दिया, अनऑफिशियल तरीके से ऑफिशियली कह सकते हो, और वो प्रोजेक्ट और कोई नहीं अपने मेगा स्टार सलमान भाई करने वाले हैं, उनको अप्रोच किया गया है। उसके बाद तो ये न्यूज और उनके ही तरफ से अनाउंसमेंट किया गया वो मूवी और वो खुद जिस लेवल पे वायरल हो रहे, जिस लेवल पे ट्रेंड कर रहे, वो भाई साहब अलग ही लेवल। पूरे सोशल मीडिया के अंदर तो ये क्रेज कर ही रहे हैं, साथ ही साथ बुक माई शो के ऊपर भी जो इसका इंटरेस्ट है वो भी अलग ही लेवल पे है। जब इसका कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट, एक सिंगल पोस्टर, कुछ भी अभी तक कोई भी चीज ऑफिशियल नहीं हुआ है। और अगर आप लोग गूगल में भी जाके सर्च करोगे तो इसका सर्च लिस्ट बहुत ज्यादा ऊपर है, यानी इस चीज को बहुत ही बार सर्च किया गया है सलमान खान के बब्बर शेर के नाम पे, babbar sher Salman Khan new movie, इस तरीके से भाई साहब वो भी यहाँ पे ट्रेंड हो रखे हैं। और साथ ही साथ जाके बब्बर शेर का अगर आप पोस्टर सर्च करोगे, फैन मेड पोस्टर सर्च करोगे, तो उधर पे भी भाई आप लोगों को खतरनाक खतरनाक फैंस के द्वारा poster, fan made poster edit आपको देखने को मिलेगा, जो कि अलग ही लेवल पे सीन है। जहां पे खड़े होके हमें इस मूवी के तरफ से अभी तक किसी भी तरीके का कोई भी क्लैरिटी नहीं है कि भाई कब बन रहा है, क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, ना अनाउंसमेंट हुआ है ना कुछ हुआ है, किसी भी तरीके से कुछ भी नहीं। और फैंस लोग इस तरीके के पागल हो रहे हैं, मान लो कि 2024 में ये मूवी रिलीज हो जाएगा, अलग ही लेवल तबाही। और ये चाहिए भी, जितने भी सलमान है ना भाई, मुझे बहुत ज्यादा पसंद आ रहा है कि आप लोग इस तरीके का क्रेज करवा रहे हो और ऐसे ही हाइप चाहिए भाई, इस तरीके हाइप चाहिए। अभी फिलहाल the bull में सलमान भाई अभी अपना जो शेड्यूल है वो बहुत ही ज्यादा टाइट कर चुके हैं, उसमें वो बिजी है। जिस तरीके उन्हें पैरामिलिट्री ऑफिसर का रोल प्ले करना है और उसको करने के लिए उनको जो भी बॉडी शेप चाहिए होगा, जितने भी ट्रेनिंग उनको करना होगा, उस उसमें वो अभी बिजी है और फुल फोकस दे रहे हैं। और ये चाहिए भी, क्योंकि जब उस तरीके के रोल में वो आएंगे ना, उनको देखने का मजा अलग ही लेवल होगा। सलमान खान पैरामिलिट्री ऑफिसर भाई, मतलब अलग ही लेवल सीन। जब हम बड़े पर्दे में उसको देखेंगे ना तो उसका स्केल किस लेवल पे होगा मुझे बताने की कोई जरूरत नहीं है। डायरेक्टर भी बहुत अच्छा है, प्रोडक्शन हाउस भी सही है, पैसा भी मिलने वाला है, मतलब किसी भी तरह की कोई भी कमी नहीं होगा, तो वो मूवी अलग ही लेवल बनेगा। तो उसको तो हम कभी और डिस्कस करेंगे जैसे अपडेट आएगा। मैंने वीडियो बना भी दिया the bull के बारे में, जाके आप लोग जरूर से चेक कर लेना, उसके अंदर काफी सारे अपडेट दिए हैं। तो अभी फिलहाल बब्बर शेर को लेके आप लोगों के ना रोजाना रोजाना कमेंट्स आते हैं कि भाई बब्बर शेर को लेके कुछ बताओ, कबीर खान ने क्या फिर से अप्रोच किया है, क्या सलमान भाई के तरफ से यहाँ पे कंफर्मेशन मिला है, क्या सलमान भाई ने ग्रीन सिग्नल दे दी है, यानी सलमान भाई की तरफ से क्या ऑफिशियली हो चुका है, शूटिंग कब से स्टार्ट हो रहा है, फर्स्ट लुक हमें कब तक देखने को मिलेगा, हजार तरीके के बहुत सारे जो है आप लोगों के कमेंट्स आते हैं। मुझे भी पता है भाई आप लोग एक्साइटेड हो, आप लोग के इतने सारे कमेंट देखता हूं ना, तो इसीलिए यार ये वीडियो बनाने का मन करता है कि यार आप लोगों को कुछ ना कुछ तो बता दूं। आप लोग इतना ज्यादा रिक्वेस्ट करते हो कि भाई कुछ तो बताओ, कुछ तो देखो क्या हो रहा है। अभी फिलहाल सलमान भाई बिग बॉस के अंदर है, उसको जैसे वो खत्म करते हैं, सुनने में आए कि कुछ यहाँ पे जो है कुछ एपिसोड्स के लिए या फिर ग्रैंड फिनाले के लिए शायद सलमान भाई नहीं होंगे, कुछ यहाँ पे सुना है, मुझे नहीं पता। शायद वो the bull के अंदर शूटिंग वूटिंग जो भी चीज है उसमें कुछ प्रॉमिस उन्होंने कर दिया होगा, तो उसके लिए वो जाने वाले हैं। तो जो भी हो, अभी फिलहाल उस मूवी को लेकर तो सलमान भाई बिजी हैं। फिलहाल बब्बर शेर को लेके अभी दोस्तों सच बताऊं तो अभी फिलहाल कुछ भी नहीं है। डायरेक्टर साहब जो है अपने, वो अभी अपने मूवी को लेके बिजी हैं। जैसे वो रिलीज हो जाता है उसके बाद शायद वो इसमें और ज्यादा फोकस करेंगे। फिलहाल उनकी पूरी टीम काफी फोकस्ड है इस मूवी को लेके, एक्साइटेड है कि किस तरीके से आने वाले टाइम में चीजें होगा। बट अभी इस मूवी के तरफ से ये ऑफिशियली नहीं है कि हाँ भाई शूटिंग कब से स्टार्ट हो रहा है, फर्स्ट लुक हमें कब देखने को मिलेगा, या फिर सलमान भाई को उन्होंने सेकंड टाइम के लिए अप्रोच किया है, सलमान भाई के साथ कबीर खान का कोई मीटिंग हुआ है नहीं हुआ है, ऐसा अभी तक कोई भी न्यूज नहीं आया है। तो जैसे मेरे पास और भी कुछ कंफर्मेशन आएगा तो मैं जरूर से आपको बताऊंगा। सो, मुझे काफी बुरा लग रहा है कि इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को किसी भी तरीके का कोई भी छोटा के रूमर्ड अपडेट भी नहीं बता पा रहा। तो अभी फिलहाल मेरे पास तो कोई भी अपडेट नहीं है। अगर आप लोगों को कुछ पता है इसके रिगार्डिंग मुझे जरूर से कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। आने वाले टाइम में मैं जरूर से, मेरे पास कोई भी न्यूज आएगा मैं जरूर से आप लोगों को बताने वाला हूँ। वो रूमर्ड ही क्यों ना हो, मैं आप लोगों को बताऊंगा जरूर कि हाँ भाई रूमर्ड है, बस ऐसा है, सुन के रखो। ऑफिशियल होगा तो पक्का आएगा, कोई टेंशन नहीं है भाई। ये है होम ऑफ सलमान भाई चैनल, कोई टेंशन नहीं है भाई। सलमान भाई के तमाम मूवीज के रिलेटेड छोटा से छोटा हर अपडेट देखने को मिलेगा। अभी क्या अभी भाई के इस चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेलेक्ट कर लेना। जैसे ही मेरे पास कोई भी न्यूज आएगा सबसे पहले आप लोगों के पास आएगा। अभी क्या भाई चैनल को सब्सक्राइब कराओ, अगर नहीं किया कर लिया तो बहुत बहुत शुक्रिया। तो आज के लिए इतना ही, देखते आने वाले टाइम में क्या होता है। बट इस मूवी को लेके जो सीन है ना भाई बहुत ज्यादा सही चल रहा है, और जब ये मूवी रिलीज होगा ना भाई तबाही कर। I hope कि आने वाले दो तीन महीने के अंदर ही इस मूवी का जो ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो जाए और उसके बाद धीरे धीरे इस मूवी का काम भी स्टार्ट हो जाए और दो हज़ार पच्चीस के लास्ट तक ही सही बट दो हज़ार पच्चीस में ये मूवी हमें जरूर से देखने को मिले, क्योंकि भाई दो हज़ार पच्चीस को हमें सलमान भाई का साल बनाना है, समझ रहे हो ना, अलग ही लेवल ट्रेन करवाना है। क्या कहने हैं मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ। तो आज के लिए इतने, मिलता है आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।